इस कहानी के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक हैं, जिसका किसी भी जीवित या मृत व्यक्ति से कोई संबंध नहीं है। अगर ऐसा पाया जाता है तो यह महज एक इत्तेफाक है। हालांकि इस तरह की कई घटनाएं घटित हुई हैं जो ना तो किसी अखबार की सुर्खियां बन सकी और ना ही किसी न्यूज़ चैनल की हेडलाइन। आज की भागदौड़ भरी जिंदगी में इंसान के पास समय नहीं है। वो अपनी सारी जिंदगी कमाने और अपने परिवार का पोषण करने में गुजार देता है और उसे हमेशा ये उम्मीद रहती है कि आने वाला कल बेहतर होगा। रोज हजारों लोग गांव और कस्बों से दिल्ली शहर में कमाने के लिए आते हैं, जो अपने खून पसीने को बेचकर एक वक्त की रोटी मुहैया कर पाते हैं। और कुछ ऐसे भी हैं जिन्हें सिर्फ नसीब होती है बुभुक्षा।
पानी हमें दे दो जरा। कही थी ना मैंने, घबराने की कोई बात ना है। अरे इन दिनों में ये सब होता रहे।
हाँ, तुम तो हमेशा सही कहते हो। तुम्हारे मुंह से कभी कोई गलत बात निकली है का?
अरे अब तो डॉक्टर ने भी कह दी कि घबराने की बात ना है, हमारा बच्चा बिल्कुल ठीक है।
हाँ, ये तो तुमने डॉक्टर की सुन ली, पर ये ना सुनी कि मुझ में कितनी कमजोरी आ गई है ना खाने की वजह से।
अरे हर वक्त खाना खाना कर तो रहा हूं, अपनी हिम्मत से भी ज्यादा कर रहा हूं।
हाँ कर रहे हो, मैंने कब मना करी, पर डॉक्टर की बात भी तो सुननी चाहिए थी कि नहीं तुम्हें?
अरे सुन ली मैंने डॉक्टर की भी। तू बता, रोज सुबह निकलता हूं नहीं काम पे, नहीं मिलता काम तो मेरे हाथ में है क्या?
और इतनी ही दिक्कत थी तो शादी क्यों करी थी मुझसे?
अब कहीं की बात कहीं मत जोड़ो। मैं बस इतना कह रही हूँ कि डॉक्टर ने कही है कि सही से खाना पीना ना किया तो बच्चे पे असर होगा हमारे।
अरे तुझे पता भी पूरे भारत में कितने लोग भूखे सो हैं रोज।
अरे मुझे भारत से क्या मतलब है, मुझे अपने बच्चे और तुमसे मतलब है।
अब लड़ती ही रहेगी या कुछ खाने को भी देगी?
आ तुम्हारी ओझ भर दूँ पहले, लाके कुछ भर ही न रखा, डूब रहे हैं।
अरे मेरी लाडो, कुछ तो होगा ही, देख ले जरा।
लो यही है बस।
क्या सिल रही है ये? हैं? किसके लिए सिल रही
अपने बच्चे के लिए। बाजार के महंगे कपड़े पहना पाओगे उसे? अपनी पुरानी साड़ी से सिल रही हूँ। हेलो, हाँ जी जी, कैसी हो?
हेलो ललिता, हम तो ठीक हैं, और तुम बताओ तुम कैसी हो?
हाँ हम भी ठीक हैं,
और जीजा जी कैसे हैं?
वो भी ठीक ही हैं।
और तुम खाने पीने का ध्यान तो रख रही हो कि नहीं रख रही हो?
हाँ हम सब ध्यान रख रहे हैं, तुम बताओ क्या कर रही हो?
अरे कुछ नहीं, हम तो बस टीवी देख रहे थे। प्रधानमंत्री जी आए थे टीवी पे, वो कल एक दिन का जनता कर्फ्यू लग रहा है।
हैं जी जी, कर्फ्यू?
है?
कोई दंगा बंगा हो गया क्या?
अरे नहीं पगली, दंगा काहे होगो? जे वो वाला कर्फ्यू ना है, जे जनता कर्फ्यू है। बीमारी को रोकने के लिए लगाया जा रहा है जे कर्फ्यू।
अब जी जी मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तुम एक काम करो, इन इनसे बात कर लो, इन्हें बता दो कौन सा कर्फ्यू लगा है। हाँ लो जी जी से बात करो।
हेलो, हाँ लता, कैसी हो?
प्रणाम जीजा जी।
हाँ प्रणाम। कहाँ लग गया कर्फ्यू?
अरे जे तो ऐसी परेशान हो रही थी, कर्फ्यू ना लगाए, जे जनता कर्फ्यू है।
मतलब?
चाइना से कोई कोरोना नाम की बीमारी आई है, उसको रोकने के लिए प्रधानमंत्री जी ने एक दिन का जनता कर्फ्यू लगा दिया है। और आप लोग भी घर से बाहर मत निकलियो और ललिता का ध्यान रखियो, उसकी वैसी तबीयत खराब है। सुनने में आया बड़ी जानलेवा बीमारी है।
हाँ हाँ ठीक है, अच्छा रखते हैं हम।
ठीक है चलो, प्रणाम जीजा जी।
हाँ प्रणाम।
क्या हुआ जी? कैसा कर्फ्यू? घर में तो कुछ खाने पीने को भी नहीं है।
हाँ तू चिंता ना कर, एक दिन की तो बात है, करता हूँ कुछ इंतजाम। अभी सुखी के पास जाता हूँ और कुछ थोड़ा बहुत राशन ले आता हूँ।
हाँ।
आते हैं हम अभी।
क्या हुआ जी? हो गया इंतजाम? राशन नहीं लाए?
अरे इंतजाम तो बहुत बढ़िया कर दिया प्रधानमंत्री जी ने।
मतलब क्या हो गया?
कल को सारे देश की छुट्टी कर दी, कोई काम पे ना जा सकता।
अरे तो राशन तो लेके आते।
अरे किस मुंह से जाता उसके पास? गया था मैं फिर भी, इतनी भीड़ लग रही थी उसकी दुकान पे, मेरी हिम्मत ना हुई कुछ कहने की। ए, पहले से इतना उधार है उसका, इतने सारे लोगों के सामने अगर झिड़क देता मुझे, कितनी बेइज्जती होती। Lado, ए Lado, ए लाडो, अरे इधर तो देख।
ब्याह करके लाए थे, क्या क्या कही थी? सैर लेके जाऊंगा, रानी बना के रखूंगा, किसी चीज की कमी नहीं होने दूंगा। यहाँ खाने तक के लिए
अरे लाडो, तू नाराज क्यों होती है, हैं? अरे तू तो मेरे दिल की रानी है।
जिम्मेदारी उठा नहीं सकते तो ब्याह क्यों करी?
अरे तू किस जिम्मेदारी की बात कर रही है? इस देश में जब बच्चा पैदा होवे ना तो वह अपनी जिंदगी का जिम्मेदार खुद होवे। ए लाडो, तेरी माँ तो नाराज हो गई, तू मत होइयो। बस तू जल्दी से बाहर आ जा, फिर देख तेरे लिए क्या क्या करता हूं।
सो जाओ, थोड़ी देर में भूख सोने नहीं देगी।
ए लाडो, ए लाडो उठ जा, ए लाडो उठ जा। अरे कुछ चाय नाश्ता देख ले।
चाय नाश्ता कहाँ से, बिना दूध के चाय नहीं बनती।
अरे बिना दूध के ही तो चाय बने। चल मैं कुछ बाहर से देख के लाऊं।
बाहर कैसे जाओगे? बाहर तो कर्फ्यू लगा है।
धत तेरी की, ये तो मैं भूल ही गया था। आज का दिन भूखे पेट ही निकालना। हाय, बीड़ी भी तीन ही बची है बंडल में। पूरा दिन तीन ही बीड़ी में गुजारना पड़ेगा।
हेलो, कौन?
हाँ जीजा जी नमस्ते।
हाँ नमस्ते लता, कैसी हो?
हम तो ठीक है जीजा जी, आप कैसे हैं और ललिता कैसी है?
हाँ हम भी ठीक हैं, और ललिता भी ठीक है, लेटी हुई है।
अच्छा आपको पता चला?
क्या
अरे जीजा जी इकतीस मार्च तक का लॉकडाउन लग गया है। जैसे आज जनता कर्फ्यू था वैसे ही इकतीस मार्च तक कर्फ्यू रहेगा।
है? यानी नौ दिन और कर्फ्यू?
हाँ जीजा जी।
अच्छा ठीक है, रखते हैं हम।
प्रणाम जीजा जी।
क्या हुआ जी?
सारे देश में लॉकडाउन लगा दिया।
लॉकडाउन मतलब?
अरे तालाबंदी, नौ दिन तक कर्फ्यू।
तो तो फिर तुम्हारा काम?
काम? काम का क्या? जाऊंगा मैं तो काम पे कल। अरे जरूर जाऊंगा, तू फिक्र न कर, तू आराम कर। मैं कल को काम पे जाके तेरे और अपने बच्चे के लिए कुछ ना कुछ इंतजाम जरूर करके लाऊंगा। जरूर जाऊंगा काम पे तो मैं।
कहाँ जा रहे हो?
काम पे।
बाहर तो तालाबंदी है।
तालाबंदी है तो क्या, काम तो मिलेगा। मजदूर भूखा मर जाएगा क्या?
क्या हुआ जी? ये क्या हो गया? क्या हुआ?
काम के लिए बाहर गया था, सब बंद है, चारों तरफ सन्नाटा। मैंने एक आदमी से पूछा तो उसने बताया कि पुरानी टाल के पीछे कुछ लोग खाने का सामान बांट रहे हैं। मैं उधर गया, तभी तभी एक पुलिस की गाड़ी आई और मुझे पुलिस वाले ने मारना शुरू कर दिया।
क्यों लेकिन?
मैं मैंने पुलिस वालों से कहा कि घर में कुछ खाने को नहीं है। बोले हम यहाँ लोगों की जान बचा रहे हैं और तुझे खाने की पड़ी है।
नहीं, सब ठीक हो जाएगा।
हे Lado, हे Lado, Lado, हे Lado, हे Lado, ये क्या हुआ Lado? हे Lado, हे Lado, हे Lado, हे Lado, हे Lado, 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 हे Lado, हे Lado, Lado, हे Lado, हे Lado, हे Lado.
हर खुशी अब धुल गई है आंसुओं की धार में, हर खुशी अब धुल गई है आंसुओं की धार में। कोई बतला दे बचा क्या अब मेरे संसार में। वो गई क्या मेरे मन की रोशनी ही मर गई, जाने वाली जाते जाते घर को आंगन कर गई। वो नजर आए हैं मुझको अब दरो दीवार में, कोई बतला दे बचा क्या अब मेरे संसार में।
क्या खबर थी वक्त ऐसा दिन मुझे दिखलाएगा, जिस दिए से घर था रोशन वो दिया बुझ जाएगा। छोड़ कर जब वो गई है अब मुझे मझधार में, कोई बतला दे बचा क्या अब मेरे संसार में। तेरे नाम।